बड़ा सम- समस्या में फंसा हुआ हूँ।
हाँ, क्या बात है।
समस्या ये हुआ सर कि ट्वेंटी मतलब ग्वालियर जाने से पहले कुछ जा...
जी सर।
ओके, शुरुआत करें।
सर जय मसीह की। आइए हम लोग अपनी सभा को शुरू करेंगे। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं, स्तुति करते हैं। प्रभु जी, एक और फिर से आपने हमें प्रार्थना करने, आप इस बीडीटीआई ऑनलाइन क्लासेस में जुड़ने के लिए, ग्वालियर बिलीवर्स असेंबली के मंच पर एक और फिर से आने के लिए सहायता मदद किए। हम सबके जनप्रिय गुरु जॉनसन सी फिलिप सर के द्वारा पिता परमेश्वर संपुष्ट परिवार के ऊपर सुनने के लिए, सीखने के लिए आपने एक अवसर और दिया है। प्रभु, हम आपके नाम की स्तुति करते हैं। प्रभु जी, भाई अभिषेक को हम याद करते हैं, उनके घाव को भरने के लिए सहायता करें। प्रभु जी, सर जो रंजित सर गांव में गए हैं बच्चों के डॉक्यूमेंट बनाने के लिए, सरलता से पिता परमेश्वर होने के लिए अपने दास को आप सहायता करें, मदद करें। प्रभु जी, अभी हम लोग गीत गाते हुए आपके नाम की महिमा करते हैं। जिन भाई बहनों को हमने ये लिंक को भेजे हैं प्रभु जी, वे लोग सही समय पर जुड़कर आपके नाम की महिमा करें और संपुष्ट परिवार के अध्ययन से वे लोग सीखें। पिता परमेश्वर, सारा आदर मान आपको देते हैं। धन्यवाद के साथ प्रार्थना यीशु मसीह के नाम में होकर करते हैं, आमीन। आइए हम लोग कुछ गीतों को गाते हुए परमेश्वर के नाम की महिमा करेंगे। भाई बहनों का स्वागत है।
जय मसीह भैया।
जय मसीह की, जय मसीह की जॉनसन भाई, स्वागत है आपका।
परमेश्वर की महिमा गीत गाते हैं। परम पिता की हम स्तुति गाए, वो ही है जो बचाता हमें। परम पिता की हम स्तुति गाए, वो ही है जो बचाता हमें। सारे पापों को करता क्षमा, सारे रोगों को करता चंगा। परम पिता की हम स्तुति गाए, वो ही है जो बचाता हमें। धन्यवाद दे उसके आसनों में, आनंद से आए उसके चरणों में। संगीत गाकर खुशी से मुक्ति की चट्टान को जय ललकारे।
परम पिता की हम स्तुति गाए, वो ही है जो बचाता हमें, वो ही है हमारा परम पिता, कर सिखाता है सर्व सदा। पूरब से पश्चिम जितनी दूर, उतने ही दूर किए हमारे गुनाह। परम पिता की हम स्तुति गाए, वो ही है जो बचाता हमें। माँ की तरह दी उसने दी तसल्ली, दुनिया के खतरों में छोड़ा नहीं। परम पिता की हम स्तुति गाए, वो ही है जो बचाता हमें। खालिस दूध कलाम का दिया, और दी हमेशा की जिंदगी। परम पिता की हम स्तुति गाए, वो ही है जो बचाता हमें। चरवाहों की मांद से ढूंढा उसने, पापों की की से निकाला हमें। चरवाहों की मांद से ढूंढा उसने, पापों की की से निकाला हमें। हमको बचाने को जान अपनी दी, ताकि हाथ में हम उसके रहे। परम पिता की हम स्तुति गाए, कोई है जो बचाता हमें। परमेश्वर के धन्य नाम की महिमा हो।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर के नाम की महिमा हो। आइए हम लोग और भी गीतों को गाते हुए परमेश्वर के नाम की महिमा करेंगे।
भैया हम लोग ये गाएँगे।
जी सिस्टर, स्वागत है आपका।
सभी लोग को जय मसीह की। महिमा से तू जो भरा हुआ, ज्योति में सदा रहने वाला, मनुष्यों में तूने जन्म लिया, फिर से यीशु जग में तू आएगा, यीशु आएगा, यीशु आएगा, फिर से यीशु जग में तू आएगा। मनुष्य में तूने जन्म लिया, फिर से यीशु जग में तू आएगा। भूमि आकाश में समा ना सका, मंदिरों में तू रह ना सका, नम्र होकर चरनी में पैदा हुआ, मनों में हमारे घर तू बना, यीशु घर तू बना, यीशु घर तू बना, मनों में हमारे घर तू बना, नम्र होकर चरनी में पैदा हुआ, फिर से यीशु जग में तू आएगा। खेमे में आकर तू ही बसा, लोगों को अपने लिए फिरा, अग्नि और बादल में तू ही दिखा, फिर से यीशु अपनी महिमा दिखा, यीशु महिमा दिखा, यीशु महिमा दिखा, फिर से यीशु अपनी महिमा दिखा, अग्नि और बादल में तू ही दिखा, फिर से यीशु अपनी महिमा दिखा। दानियल की तूने प्रार्थना सुनी, एज़रा की तूने सहायता की, बाबुल में तूने बेदारी भेजी, अपने लोगों को फिर से दे रिहाई, यीशु दे रिहाई, यीशु दे रिहाई, अपने लोगों को फिर से दे रिहाई, बाबुल में तूने बेदारी भेजी, अपने लोगों को फिर से दे रिहाई। तू ही हमारा राजा है, तू ही मुक्ति दाता है, फिर से आने वाला है। प्यारे प्रभु यीशु तू जल्दी आ, यीशु जल्दी आ, यीशु जल्दी आ, प्यारे प्रभु यीशु तू जल्दी आ, फिर से आने वाला है। प्यारे प्रभु यीशु तू जल्दी आ। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बहनों सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर के नाम की महिमा हो।
सभी भाई बहनों को जय मसीह की।
हाँ।
मैं एक गीत गाना चाहता हूँ।
जी सर, स्वागत है।
करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता करता है? करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता करता है? आंसुओं की घाटियों में हाथ ना छोड़ूंगा तेरा। आंसुओं की घाटियों में हाथ ना छोड़ूंगा तेरा। मेरी महिमा तू देखेगा, खुद को मेरे हाथों में दे दे। मेरी महिमा तो देखेगा, खुद को मेरे हाथों में दे दे। अपनी शक्ति में तुझको देता हूँ, चलाऊंगा हर दिन इसी जहां में। अपनी शक्ति में तुझको देता हूँ, चलाऊंगा हर दिन इसी जहां में। करता हूँ मैं तेरी चिंता, तो क्यों चिंता करता है? आंसू की घाटियों में हाथ ना छोड़ूंगा तेरा। आंसू की घाटियों में हाथ ना छोड़ूंगा तेरा। सभी तुझको भूलेंगे तो भी, क्या मैं तुझे भूलूंगा कभी? सभी तुझको भूलेंगे तो भी, क्या मैं तुझे भूलूंगा कभी? अपने हाथों से तुझको उठाकर चलाऊंगा हर दिन अपनी कृपा में। अपने हाथों में तुझको उठाकर चलाऊंगा हर दिन अपनी कृपा में। करता हूँ मैं तेरी चिंता, तो क्यों चिंता करता है? आंसुओं की घाटियों में हाथ ना छोड़ूंगा तेरा।
आंसुओं की घाटियों में हाथ ना छोड़ूँगा तेरा। इब्राहिम का मैं परमेश्वर हूँ, अद्भुत कार्य क्यों ना करूँगा। इब्राहिम का मैं परमेश्वर हूँ, अद्भुत कार्य क्यों ना करूँगा। लाल सागर में रास्ता दिया, आज भी फिर देने के मैं योग्य हूँ। लाल सागर में रास्ता दिया, आज भी फिर देने के मैं योग्य हूँ। करता हूँ मैं तेरी चिंता, तो क्यों चिंता करता है। आंसुओं की घाटियों में हाथ ना छोड़ूँगा तेरा। आंसुओं की घाटियों में हाथ ना छोड़ूँगा तेरा। धन्यवाद भाई, गाना गाने का अवसर।
बहुत बहुत धन्यवाद सर सुंदर गीत के लिए। विश्वासी जन विश्वास के साथ और परमेश्वर के इस वायदे के साथ वे जीवित रहते हैं और इस संसार में आगे बढ़ते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद भाई, परमेश्वर आपको आशीष करें। अभी अ, समय है, हम लोग बहन मोनिका, बहन नैन्सी, उनके द्वारा एक गीत को सुनकर परमेश्वर की महिमा करेंगे। बहनों का स्वागत है। नैन्सी बहन।
तेरे सन्मुख शीश नवाते हैं जग के करता।
शीश नवाते हैं जग के
डूबे हुओं को दे दो सहारा, कर दो बेड़ा पार।
डूबे हुओं को दे दो सहारा, कर दो बेड़ा
तेरे सन्मुख शीश नवाते हैं जग के करता।
तेरे सन्मुख शीश नवाते जग के
डूबे हुओं को दे दो सहारा, कर दो बेड़ा पार।
हुए हुओं को दे दो सहारा, कर दो बेड़ा
पाप के बादल सिर पर छाए, घिरा हुआ
पाप के बादल सिर पर छाए, घिरा हुआ तूफान।
तू बिन नैया
कौन संभाले मेरे प्रभु महान। आके बचा लो प्राण हमारे जग के खेवनहार। आके बचा लो प्राण हमारे जग के खेवनहार। तेरे सन्मुख शीश नवाते ये जग के करता। जन्म के अंधों को दिया के रोगी लिए बचा। पाप क्षमा की सब पापी के मुर्दे दिए जिला। पापी हृदय हम भी लाए धो दो तारनहार। पापी हृदय हम भी लाए धो दो तारनहार। तेरे सन्मुख शीश नवाते ये जग के करता। सुंदर पक्षी पर्वत सागर सबके सिरजनहार। आके विराजो मन मंदिर में बंदे करे पुकार। व्याकुल हृदय तुमको पुकारे आजा तारनहार। व्याकुल हृदय तुमको पुकारे आजा तारनहार। तेरे सन्मुख शीश नवाते ये जग के करता। डूबे हुओं को दे दो सहारा कर दो बेड़ा पार।
बहुत बहुत धन्यवाद बहन और भाइयों सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर के नाम की महिमा हो सुंदर गीत के लिए। और अभी हमारे पास और भी समय है, सो जिस प्रकार से हम लोग गीतों को सुन रहे हैं, परमेश्वर के नाम की महिमा हम लोग कर रहे हैं, ये डूबे डूबे हुओं को सहारा देने वाले परमेश्वर हैं, तो हम क्यों शांत बैठे हैं, परमेश्वर के नाम की महिमा करें। स्वागत है भाइयों और बहनों का। आप किसी है।
भाई जी जय मसीह की ब्रदर।
भाई एक गीत गाना चाहते हैं।
स्वागत है बहन।
एक है बाणी अत्यंत मीठी, एक है बाणी अत्यंत मीठी, मेरा मन लुभाती है, मुझसे बातें करती रहती, मुझसे वो यूँ कहती है। क्यों रोता है आँसू बहाता, क्यों तू है यो मन मलिन, देखी मैंने तेरी दशा, अब न होगा पाप अधीन। क्यों रोता है आँसू बहाता, क्यों तू है यो मन मलिन, देखी मैंने तेरी दशा, अब न होगा पाप अधीन। एक है बाणी अत्यंत मीठी, निरंतर पुकारती है, मेरे हृदय को वो सुना, मेरे हृदय में वो खुशी अत्यंत भारी देती है। क्या हुआ है मेरे प्यारे, क्यों खोज रहा है आराम, दोनों हाथ है फैले उसके, उसके पास जा ले विश्राम। क्या हुआ है मेरे प्यारे, क्यों खोज रहा है आराम, दोनों हाथ है फैले उसके, उसके पास जा ले विश्राम। एक है वाणी अत्यंत मीठी, धीमे धीमे बोलती है, मेरे हृदय को सुनाती और संदेश ये देती है। आज तू सिय्योन नगर में आ निहार इस ज्योति को, नित्य आ रह तू इस नगर में, ज्योति में तू प्रविष्ट हो। आज तू सिय्योन नगर में आ निहार इस ज्योति को, नित्य आ रह तू इस नगर में, ज्योति में तू प्रविष्ट हो। ये है वाणी जो अत्यंत मीठी, ये, ये है ये यीशु त्राता ही, सदा ही मुझको सुन पड़ती, ये न कहूँ क्या मैं भी। हे मसीह प्रभु मेरे, तेरे पास मैं आता हूँ। हाथ बढ़ा है यीशु प्यारे, मैं भी हाथ बढ़ाता हूँ। हे मसीह प्रभु मेरे, तेरे पास मैं आता हूँ। हाथ बढ़ा है यीशु प्यारे, मैं भी हाथ बढ़ाता हूँ। धन्यवाद भाई।
बहुत बहुत धन्यवाद कंचन बहन सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर आपको आशीष करें। कंचन बहन आगरा से हैं और दो तीन हफ्ते से हमारे साथ में जुड़ रही हैं, आत्मिक बहन है। परमेश्वर आपको आशीष करें बहन। और हमारे पास यदि कोई भाई बहन चाहते हैं गीत गाना।
भैया हम लोग गाएँगे।
जी ट्रेसी मन्ना, आपका स्वागत है।
शून्य से लेकर तूने मुझे रच लिया अपने ही रूप में, प्रेम किया है अनंत प्रेम से, दिया पुत्र मेरी मुक्ति के लिए। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। जग में आया यीशु स्वर्ग छोड़ के, मेरा सारा दर्द सह लिया उसने। कोड़े खा के क्रूस उठा के यीशु ने मुझे मुक्ति और चंगाई दे दी है। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। अन्न वस्त्र और सभी आशीषें दी मुझे तूने भरपूरी से, खतरों और सब मुसीबतों से आँख की पुतली जैसे संभाला मुझे। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा। अनोखा प्यार है तेरा, करूँगा स्तुति तेरी मैं सर्वदा।
धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद बहनों सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर के नाम की महिमा हो। परमेश्वर ने हमें शून्य से बनाया है और कैसे बनाया, हम लोग यदि इसका विचार करते रहें तो भी हमारी समझ में नहीं आएगा। केवल और केवल हम प्रभु की महिमा कर सकते हैं। जितने भी भाई बहनों ने गीत गाए, सब महिमा से भरे हुए, आराधना से भरे हुए गाने थे। परमेश्वर आपको आशीष करें। आज जिस प्रकार से हम सब जानते हैं, हमारे जनप्रिय हमारे गुरु doctor Johnson C Philip sir sir का ग्वालियर बिलीवर्स असेंबली बीडीटीआई की ओर से हम सभी भाई बहनों की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करते हैं सर। हमें पिता, हमें आप संपुष्ट परिवार के का अध्ययन करा रहे हैं। दुनिया की जन जो जाल शैतान हमारे लिए बिछा रहे हैं उस पर हम लोगों ने सीखा। बुद्धिमती स्त्री के विषय में हम लोग दो हफ्ते से सीख रहे हैं और आज भी हम लोग सीखेंगे। उससे पहले मैं कुछ जो भाई बहन हमारे बीच में अस्वस्थ हैं, भाई बिसेक्सन कश्यप जो अस्वस्थ हैं, उनका जो ऑपरेशन हुआ है, इसका घाव भरने के लिए आप प्रार्थना करते रहे। प्रार्थना भवन ग्वालियर में हैं वे, और सुबह शाम उनका ड्रेसिंग होता है। बड़ी दुखदाई है वो परिस्थिति।
भाई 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 अ, अ, जग, जगबीर अपना विजय भाई का परिवार के लिए प्रार्थना करें, उनका पापा का।
और हमारे कलीसिया के भाई विजय, उनके पिताजी प्रभु ने उनको बुला लिया है। उस दुखी परिवार के लिए हम प्रार्थना करेंगे। हमारे बीच में हमारे आ, हमारी गुरु माता शांता आंटी जी की भी, वो भी अस्वस्थ हैं, उनके लिए भी हम प्रार्थना करें। मैं आग्रह करना चाहता हूं, हमारे बीच में जॉय पॉलुस अंकल मुंबई से हैं, वे हमें इन विषयों के लिए और शुरुआती प्रार्थना
ब्रदर जॉय पौलोस के लिए प्रार्थना करना, उनका आंख को का थोड़ा सा समस्या है, उनका शुगर बढ़ गया इसीलिए ब्रदर जॉय पौलोस के लिए प्रार्थना करना।
जॉय पॉलुस अंकल के लिए प्रार्थना करेंगे। तो बॉबी डोनाल्ड ब्रदर हैं, वे हमें प्रार्थना में अगुवाई करें। बॉबी ब्रदर, बॉबी भाई आइए हम लोग प्रार्थना करेंगे। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं, स्तुति करते हैं। प्रभु जी, एक बार फिर से आपने हमें ग्वालियर बिलीवर्स असेंबली बीडीटीआई के मंच पर आपके दास हमारे गुरु doctor Johnson C Philip sir के द्वारा हमें संपूर्ण परिवार पर सुनने के लिए सहायता की है, सीखने के लिए सहायता कर रहे हैं। पिता परमेश्वर, कई महीनों से हम लोग सीख पा रहे हैं आपके वचन को। प्रभु जी, आपके दास के लिए हम प्रार्थना करते हैं। प्रभु जी, वे हमारे लिए व्यस्त होते हुए भी तमाम पिता परमेश्वर परेशानियों से को भी पार करके पिता परमेश्वर वे हमको सिखाते हैं। पिता परमेश्वर आप उन्हें आशीष करें। आज भी पिता परमेश्वर आप उन्हें सामर्थ्य दें पिता परमेश्वर कि वे आपके वचन को हमें इस विषय के द्वारा सिखाने पाए। प्रभु जी हम और हम जो भाई बहन हैं विश्वास योग्यता के साथ में प्रार्थना में होकर आपके दास की बातों को, आपके संदेश जो उनके द्वारा आप हमको दे रहे हैं समस्त परिवार पर हम सुनने पाए। भाई विषय के लिए हम प्रार्थना करते हैं प्रभु उनके घाव को आप भरने के लिए आप सहायता करें, मदद करें पिता परमेश्वर। जो भाई हमें तो उनके लिए सुबह शाम आकर जो ट्रीटमेंट करते हैं प्रभु भाई को भी आप आशीष करें। हम प्रार्थना करते हैं जो अपोलो अंकल के लिए उनकी आंख जो शुगर बढ़ने के कारण जो भी परिस्थिति है, जो भी परेशानी है उनकी आंखों में, प्रभु जी आप छू के चंगाई प्रदान करें। हमारी शांता आंटी जी के लिए हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी, वे भी अस्वस्थ हैं, प्रभु जी आंटी जी को छूकर आप चंगाई प्रदान करें। और प्रभु प्रार्थना करते हैं हमारे कलीसिया के भाई विजय, उनका परिवार जो शोक में है, दुख में है, प्रभु जी उस दुखी परिवार को आप स्वर्गीय शांति प्रदान करें। जुड़े हुए सभी भाई बहनों को आपके हाथों में देते हैं, आगे के समय को आपके हाथों में देते हुए प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आइए हम लोग अब क्लास में जाएंगे, आगे के समय को गुरु जी के हाथ में समर्पित करता हूँ।
आज प्रभु ने एक और मौका दिया, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूं। आज सामान्यतया मेरा चेहरा जितना आपको दिखता है उससे ज्यादा दिख रहा है, माइक वगैरह भी दिख रहा है। बीच में कंप्यूटर खराब हो गया था, वो उसकी फिक्सिंग जो है वो चल रही है, अभी थोड़ा सा समय लगेगा। प्रभु ने मदद की तो अगले हफ्ते तक ये माइक गायब हो जाएगा। मैं बिना माइक के बोला करूंगा, मतलब बिना माइक के दिखे बोला करूंगा। आज प्रभु ने ये जो मौका दिया है उसके लिए मैं शुक्रगुजार हूं। पिछले दिनों हम प्रभु के वचन से नीति वचन चौदहवें अध्याय के पहले पद का अध्ययन कर रहे थे। नीति वचन चौदह का एक, हर एक बुद्धिमान स्त्री अपने घर को बनाती है और मूढ़ स्त्री उसको अपने ही हाथों से ढा देती है। हमने प्रभु के वचन से ये देखा कि स्त्रियों को दो कैटेगरी में बांटा जा सकता है, बुद्धिमान, मूढ़। एक निर्माण करती है, एक ढा देती है।
अब सवाल यह है कि एक स्त्री, बुद्धिमान स्त्री क्या करती है, किस तरह का व्यवहार करती है। प्रभु के वचन की एक विशेषता यह है कि प्रभु का वचन हर महत्वपूर्ण चीज के ऊपर पर्याप्त प्रकाश डालता है और कोई व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि प्रभु के वचन में इस विषय के ऊपर प्रकाश नहीं मिला है। बुद्धिमान स्त्री जो है उसके बारे में भी प्रभु का वचन विस्तार से बताता है, कई जगह मिलता है। जैसे नाबाल की पत्नी, उसके बारे में प्रभु का वचन स्पष्टतया बताता है कि वो बुद्धिमती स्त्री थी। उसके अलावा भी शुरू से लेकर आखिर तक प्रभु का वचन बहुत सारी स्त्रियों के बारे में बताता है जो कि बुद्धिमती स्त्रियाँ थीं। बुद्धिमती और समर्पित स्त्रियों के बारे में सबसे विस्तार से प्रभु के वचन में जो पोर्शन हमको मिलता है वो है नीति वचन इकतीस। नीति वचन इकतीस को यदि आप लोग जरा खोल दें, नीति वचन इकतीस उसके दसवें पद को, नीति वचन इकतीस के दसवें पद में हम पढ़ते हैं, भली पत्नी को कौन पा सकता है, उसका मूल्य मूंगों से भी बहुत अधिक है। उसके पति के मन में उसके प्रति विश्वास है। हम सब सोना, चांदी, हीरे, मोती, जवाहर जवाहरात के बारे में सुनते हैं, मूंगों के बारे में कम ही सुनते हैं। पिछले हफ्ते भी ये बात मैंने आपको बताई थी कि अच्छे किस्म का मूँगा बहुत महँगा होता है। मेरा तो इन चीजों में शौक बहुत ज्यादा रहा है। एक तो फिजिक्स, भौतिक शास्त्र की पृष्ठभूमि के कारण, दूसरा फिजिक्स में ही सॉलिड स्टेट फिजिक्स से काफी, उसमें काफी दिलचस्पी लेने के कारण, तीसरा विभिन्न तरह के खनिज पदार्थों में दिलचस्पी लेने के कारण, इसलिए मैंने सैकड़ों प्रकार के मूल्यहीन और मूल्यवान पत्थर देखे हैं, लेकिन मूँगा सत्तर साल के जीवन में सिर्फ एक बार देखा है, वो भी सबसे सस्ते किस्म का मूँगा जिसकी कीमत अपने आप में बहुत अधिक है।
महँगे किस्म का जो मूँगे होते हैं, वो इतने महँगे होते हैं, इतने महँगे होते हैं कि मूँगे की अंगूठी, मूँगे की माला वगैरह जो है कोई नहीं पहनता है या कोई नहीं पहन पाता है। इस तरह का एक पत्थर है मूँगा। असली मूँगा लाल होता है और न केवल आभूषण के रूप में बहुत महँगा है, बल्कि अब तो फिजिक्स में भी मूँगे का प्रयोग बहुत ज्यादा होने लगा है। आपने लेसर शब्द सुना होगा। लेसर की मदद से आँखों का इलाज होता है। लेसर की मदद से और भी बहुत सारी बातें होती हैं। लेसर एक विशेष प्रकार की किरण है जो सामान्य किरणों की तुलना में बहुत शक्तिशाली होता है। इतना शक्तिशाली होता है कि जैसे कैंची कागज को काट देती है, उस तरह से ये लेसर स्टील को काट देता है। लेसर की किरणों के उत्पादन के लिए भी मूँगे का उपयोग होता है, रूबी का उपयोग होता है। तो कुल मिला के कहा जाए तो मूँगा न केवल आभूषण के काम आता है, उसके अलावा विज्ञान में भी उसके पचासों उपयोग है। और प्रभु का वचन एक उत्तम स्त्री की तुलना मूँगे से करते हैं, इसलिए कि परमेश्वर ने जब स्त्री की सृष्टि की तब स्त्री को पुरुष का सहायक बनाया। हिंदी बाइबल में सहायक ट्रांसलेशन आया है, जो कि अपने आप में गलत है। सही शब्द है सहकर्मी। दोनों में बहुत फर्क है। सहायक तो नौकर भी होते हैं, सहकर्मी नौकर नहीं होता है। तो स्त्री के लिए परमेश्वर के वचन के आधार पर जो सही शब्द है वो है सहकर्मी। जब परमेश्वर ने स्त्री को पुरुष का सहकर्मी बनाया, उसके पीछे कारण था। और अब प्रभु का वचन कहता है कि यदि किसी व्यक्ति को भली पत्नी मिल जाए तो उसका मूल्य दुनिया में सबसे मूल्यवान पत्थर से भी अधिक है। मूँगे के तुल्य है ऐसा नहीं लिखा है, उसका मूल्य मूंगों से भी बहुत अधिक है, ऐसा लिखा हुआ है यहाँ।
लेकिन यहाँ शुरू में जो शब्द यूज किया गया है उसकी तरफ जरा ध्यान दे। भली पत्नी कौन पा सकता है? इसका मतलब यह है कि हर पत्नी भली नहीं होती है। नीतिवचन चौदहवें अध्याय में हमने देखा कि बुद्धिमती पत्नी भी होती है, मूर्ख पत्नी भी होती है। स्वाभाविक है कि यदि पत्नी मूर्ख हो तो वो भली नहीं होगी, और यदि वो भली है तो वो मूर्ख नहीं होगी। तो यहाँ पर दसवां पद नीति वचन इकतीस का दस जो है, जब भली पत्नी के बारे में बोलता है तो यह उसी के बारे में है जिसके बारे में नीति वचन चौदह में बुद्धिमती पत्नी बोला गया है। बुद्धिमती पत्नी अपने स्वयं के हाथों से अपने परिवार का निर्माण करती है, जबकि मूर्ख पत्नी अपने हाथों से उसको उजाड़ देती है। इस तरह की बुद्धिमती पत्नी यदि किसी पुरुष को मिलती है तो उस पुरुष को यह समझना चाहिए कि उसका मूल्य मूंगों से भी अधिक है। यह है जो प्रभु का वचन यहाँ पर कह रहा है। ये कई बातों को याद दिलाता है, जिसमें पहली बात जो मैं याद दिलाना चाहता हूं वो ये है कि 21वीं शताब्दी हो गई, वैवाहिक जीवन के बारे में हम लोग बहुत कुछ बोलते हैं, सोचते हैं, बहुत कुछ पढ़ते हैं। इन सब के बावजूद जब पत्नी का चुनाव करते हैं तो अभी भी मसीही परिवारों में बुद्धिमती पत्नी होगी ये ये एक बुद्धिमती लड़की है या नहीं, इसको देखकर चुनाव करने के बदले बहुत सारे परिवारों में उसकी नौकरी के आधार पर, उसके परिवार की, उसकी पृष्ठभूमि के आधार पर, उसके रंग रूप के आधार पर और इस तरह के तमाम दुनियावी आधारों पर पत्नी का चुनाव किया जाता है। माँ बाप जब अपने बेटे के लिए लड़की का चुनाव करते हैं, अक्सर मैं सुनता हूं, अरे बाप रे, लड़, लड़का सिर्फ टेंथ पास है, लड़की भी एमएससी है, पीएचडी है। वैवाहिक जीवन में एमएससी या पीएचडी का वो लड़का अचार डालेगा क्या?
पहली बात। दूसरी बात, यदि लड़का टेंथ पास है और लड़की का परिवार खुशी खुशी पीएचडी वाली लड़की से शादी करवा रहा है तो परिवार को दो क्षण सोचना चाहिए कि ऐसा, ऐसी बेमेल जोड़ी उसके लिए लड़की का परिवार क्यों तैयार है। लड़के के परिवार को याद रखना चाहिए कि जोड़ी बेमेल ना हो। लड़की का परिवार बेमेल जोड़ी के लिए क्यों तैयार हो गया, ये ये सोचने के बदले कई बार हम लोग सही मापदंड के बदले गलत मापदंड के आधार पर अपने बच्चों की शादी करवाते हैं, बेटों की शादी करवाते हैं, बेटियों की भी करवाते हैं। लेकिन इन दिनों हम महिलाओं के ऊपर फोकस कर रहे हैं, इसलिए मैं बेटे और उसकी शादी के चुनाव आदि की बात कर रहा हूँ। अक्सर ऐसे बेमेल चुनाव करते समय माँ-बाप इस बात को भूल जाते हैं कि दूर के ढोल सुहावने। एमएससी में जब मैं पढ़ता था तब मेरे एक साथी था, हम चार फ्रेंड्स एक साथ पढ़ाई करते थे, तीन लड़के थे, एक लड़का था। उसमें जो सबसे ज्यादा नंबर लाता था, सबसे ज्यादा नंबर हम चारों में सिर्फ नौ नंबर का डिफरेंस था। जब हमने एमएससी पास की तो चारों में कुल नौ नंबर का डिफरेंस था। लेकिन इस तरह से हम चारों जो पढ़ते थे उसमें जिसके नौ नंबर ज्यादा थे वो अक्सर मुझसे कहता था, जॉनसन यार तू भाग्यशाली है कि शहर में पैदा हुआ। मैं अक्सर पूछता था कि क्यों शहर में पैदा होने के में और भाग्य में क्या संबंध है? तो उसने कहा कि देखो, मैं चंबल के एक कुख्यात गाँव से आया हूँ। गाँव में शादी के समय ये नहीं देखा जाता कि लड़की लड़के के लिए उपयुक्त है क्या, लड़के को लड़की पसंद है क्या। अभी मैं एमएससी ही कर रहा हूँ और मेरे माँ बाप शादी पक्की करवाना चाहते हैं। तो मैंने कहा कि भैया देखो, यदि माँ बाप ने ढूंढ ढांड के शादी पक्की करवा दी तो उसमें कोई बुराई नहीं है। एमएससी के बाद कर लेना शादी, तुमको बहुत जल्दी नौकरी मिल जाएगी। तब वो बोलता था कि अरे यार ये सवाल ये नहीं है।
समस्या यह है कि उन्होंने एक लड़की देख ली है और वो भी एमएससी कर रही है। माँ बाप ने कहा कि गाँव में एमएससी करने वाली लड़कियाँ नहीं मिलती है, ये एमएससी कर रही इसलिए इसी के साथ शादी करेंगे। लड़की का स्वभाव नहीं ढूंढा उन्होंने, लड़की क्या चाहती ये नहीं पूछा उन्होंने, लड़की मेरे साथ जीवन भर निभा पाएगी ये नहीं देखा, बस इतना देख लिया कि एमएससी है, कर रही है। ये मैं जो आपको बता रहा हूँ ये आज से 45 साल पहले की बात है। 45 साल में दुनिया बहुत बदल गई है। हर चीज के ऊपर हम पहले की तुलना में बहुत अधिक सोचने लगे हैं, लेकिन इन सब के बावजूद इस मामले में अभी भी हम सही नहीं सोचते हैं। उसका परिणाम क्या होता है कि शादी के बाद जिंदगी भर लड़का भी सर पीटता है, उसके माँ-बाप भी सर पीटते हैं। प्रभु का वचन बार-बार इस बात पर जोर देता है कि परिवार में विवाह के लिए इस बात को ध्यान से देखना और जांचना जरूरी है कि लड़की बुद्धिमती है क्या, लड़की भली है क्या। ये हम में से अक्सर ज्यादातर लोग नहीं देखते हैं। मैं बहुत ज्यादा देखता हूं, काफी ट्रैवल करता हूं, मेरे नाते रिश्तेदार कजिन्स वगैरह बहुत है। अक्सर शादियां होती रहती हैं, शादियों के लिए ढूंढ ढांड करते हैं और इसलिए किस मापदंड के आधार पर शादियां होती हैं, हो रही हैं, उसका काफी अच्छा अनुमान है। और अक्सर जब मैं सुनता हूं कि माँ-बाप ने किस मापदंड के आधार पर अपने लड़के के लिए लड़की ढूंढी है, तो मैं अक्सर सर पीट लेता हूं। और होता भी वही है। आप गलत मापदंड के आधार पर अपने बेटे की शादी करवाएँगे तो घर में मूँगा लाने के बदले सबसे दुर्गंध से भरी हुई चीज लाएँगे। मुझे अभी भी याद है जब हम प्रार्थना भवन, जहां पर जिसकी चर्चा अभी हुई, वहां रहते थे, तो मेरे जान पहचान में कई लड़कों ने अपनी हैसियत से बहुत ऊंचे लेवल पर जाकर करोड़पतियों की लड़कियों से शादी की। इनमें से ज्यादातर लड़कियों ने जब एक बच्चा हो गया तो उसके बाद तलाक दे दिया।
क्यों? इसलिए कि उनका उनकी रुचि एक पति के साथ जीवन बिताने की या निभाने की नहीं थी। उनकी रुचि करोड़ों की जो संपत्ति है, ज़िंदगी भर उसका मज़ा लेने लेने में उनकी रुचि थी। हाँ, लेकिन एक स्त्री है तो लोग पूछेंगे शादीशुदा है क्या, इसलिए शादी कर ली। और यदि शादीशुदा है तो बा, बाल बच्चे हैं क्या, इसलिए एक बच्चा होने तक इंतज़ार किया। उसके बाद बच्चे को लेके पति को लात मार के मार के अपने करोड़ों के साथ चली गई। कई विवाह मैंने देखे हैं। कारण क्या है? बुद्धिमती है क्या, भली है क्या, ये देखने के बदले माँ बाप ने इस आधार पर शादी की। और करोड़ों की मालिक मालिक है, करोड़ों की वारिस है। लड़कों की शादी में, लड़कियों की शादी में इससे ज़्यादा सावधानी रखनी है, लेकिन वो हम विपरीत लिंग के अध्ययन के बारे बारे जब जब हम आएँगे तब बात करेंगे। इस समय तो स्त्रियों की बात हो रही है, इसलिए मैं लड़की को कैसे चुनना है इसके बारे में बोल रहा हूँ। जिस ग्वालियर के बारे में मैं आपको बोल रहा हूँ, उसी ग्वालियर में मेरे बचपन से जो मेरा अभिन्न दोस्त था, उसने भी शादी की। किसी तरह से उसने कोई जल्दबाजी नहीं की। धनी परिवार का है। और जब विवाह की उम्र हुई और जब लोगों को पता चला कि वो विवाह करना चाहता है, तो कम से कम 25-30 प्रपोजल एक साथ आए। उसके माँ-बाप, मैंने जितने माँ-बाप देखे हैं उनमें सबसे समझदार माँ-बापों में से एक हैं। अब तो गुजर गए, अंकल आंटी दोनों गुजर गए। ये मेरी शादी से पहले की बात है। मैंने बहुत ध्यान से, अंकल आंटी हर चीज मुझे समझाते थे, मैं उनके लिए एक बेटा था, हर चीज समझाते थे। तो जब मैरिज प्रपोजल वगैरह आए, हमारे घर के पास ही रहते थे, तो एक शाम मैं उनके घर गया तो आंटी अंकल ने मुझे बैठ के बताया कि बेटा तुम्हारे फ्रेंड के लिए प्रपोजल्स आए हैं, जरा एक नज़र डाल लो। मैंने सारे प्रपोजल्स पर नज़र डाले। हर तरह की लड़कियाँ थीं, पढ़ी लिखी, सामान्य, मोटी, पतली, गोरी, काली।
मैंने अंकल आंटी से पूछा कि ओके, आपका क्या निर्णय है? तो उन्होंने बताया, बेटा हम चाहते थे कि अब तेरी भी शादी होने वाली है, इसलिए तू शादी की प्रक्रिया को समझ ले। तो उन्होंने मुझे बताया कि ये जो 20-25 प्रपोजल्स आए हैं, उन सबको अच्छी तरह से ढूँढने ढांडने के बाद उन्होंने सिर्फ तीन लड़कियों को अप्रूव किया है। मैंने पूछा क्यों? क्योंकि चाहे गोरी हो काली हो, सभी लड़कियाँ धनी परिवारों से थी और सभी आकर्षक थी। उन्होंने बताया कि बेटा विवाह जिंदगी भर के लिए होता है और इसलिए सबसे अधिक ख्याल इस बात का रखना है कि लड़की समझदार है क्या, बुद्धिमती है क्या। मैंने पूछा कि जो लड़कियाँ इस शहर में नहीं है उनके बारे में आपको कैसे पता चलेगा? तब उन्होंने बताया कि हमने इन तीन लड़कियों को जो चुना है उसके उन तीनों के बारे में उन शहरों में अपने मित्रों को ढूंढ ढांड कर बहुत ही रहस्य से उनके बारे में जाँच पड़ताल की। इस तरह से फाइनली डिसाइड किया कि ये जो 20-25 आए हैं उसमें भली और बुद्धिमती सिर्फ तीन लड़कियाँ हैं। तीनों मुझे दिखाए। उन तीनों में से फाइनली उन्होंने एक को चुना। उस चुनने के पहले उन्होंने काफी ढूंढ ढांड तलाश करने के बाद फाइनली इस लड़की को चुना। मेरे जितने मित्र हैं उसमें सबसे संतुष्ट परिवार इनका निकला। शादी के बाद ये लड़की बहुत मेहनती थी, दिन में घर का सारा काम करती थी, अपनी सास का हाथ बटाती थी। उसके बाद ये पति पत्नी एक दूसरे के पास आते थे तो आके बैठ के स्नेह के साथ बातचीत शुरू करते थे, तो कई बार रात रात भर बैठकर बात करते थे। मुझे सुन के बहुत हैरानी हुई। मैंने पूछा कि इतनी क्या बातें हैं जो रात रात भर तुम बात करते हो, अपनी नींद जो है उसको छोड़ के। तब उन दोनों ने ही बताया आपस में स्नेह हो तो कितनी भी बातचीत करो, बातचीत खत्म नहीं होती है। आज भी मैं उस मित्र के संपर्क में हूँ, मसीही नहीं है, गैर मसीही लोग हैं, लेकिन उसके माँ बाप जो समझदार थे, उन्होंने बहुत अधिक खोज कर ढूंढ ढांड के इस बात पर जोर दिया कि लड़की बुद्धिमती हो, लड़की भली हो, और उसका फल मेरे मित्र को मिला। आज जो माँ बाप प्रभु का संदेश सुन रहे हैं, वे इस बात पर विशेष, इस बात का विशेष ख्याल रखें, कल को आपके बेटे की शादी होगी, उसके लिए आप किस तरह का चुनाव करेंगे? लड़के से ये कहेंगे क्या, अरे नालायक तू तो टेंथ पास नहीं कर पाया, ये लड़की पीएचडी है और लड़की के घर वाले तुझ जैसे नालायक से शादी करने के लिए तैयार हैं। लोगों को लगता है कि उन्होंने बहुत बड़ा तीर मार लिया कि एक नालायक जो लौंडा है उसके लिए पीएचडी लड़की ले आए। दो क्षण के लिए वो माँ बाप ये नहीं सोचते कि यदि लड़की इतनी पढ़ी लिखी है तो उसके माँ बाप क्यों उस लड़की का हाथ एक नालायक के या एक अशिक्षित लड़के के हाथ में क्यों उसका हाथ देने के लिए तैयार हैं? यदि ये सोचा होता तो उस लड़के का जीवन नरक नहीं बनता। लेकिन नहीं, हम लोग विवाह के लिए अक्सर इस तरह का मापदंड यूज करते हैं कि वो मापदंड हमारे बच्चों के जीवन को हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर देता है। आज जो माँ बाप इस बात को सुन रहे हैं, वे इस बात का को विशेष नोट करें। आप अपने पुत्र के लिए जब एक पत्नी ढूंढ रहे हैं तो आपका मापदंड परमेश्वर के वचन के आधार पर होना चाहिए, लड़की भली हो, बुद्धिमती हो। अब जो जवान लोग ये संदेश सुन रहे हैं, उनसे मैं एक बात कहना चाहता हूं। जैसे जैसे विज्ञान बढ़ता जा रहा है, समाज में उन्नति होती जा रही है, प्रोग्रेस होता जा रहा है, उसके साथ साथ लड़कों की बुद्धि ठस होती जा रही है। हमारे माँ बाप आदि के जमाने में वो लोग जिस तरह से हर चीज को थोड़ा सा गंभीर सोचते थे, मैं अक्सर लड़कों की सोच को देखकर अक्सर सर पीट लेता हूं।
क्या हो रहा है? तो जो युवा भाई लोग मेरा संदेश सुन रहे हैं, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि विवाह एक या दो दिन की बात नहीं है, ये पूरे जीवन के लिए है। और इसलिए लापरवाही से डिसाइड ना करें। विवाह एक डिस्पोजेबल पेन के समान नहीं है कि पेन खराब हो गया तो आपने उसको फेंक दिया और दूसरा ले आए। ये मैं खास इसलिए बोल रहा हूँ कि अब तो पेन बहुत सस्ते हो गए हैं। जब मैं हायर सेकेंडरी में पढ़ता था तब एक बॉल पेन यदि चलना बंद कर देता था तो उसको धूप में रखते थे, फूंकते थे, तमाम काम करते थे जिससे कि वो चालू हो जाए। आज बॉल पेन पाँच रुपए का एक आता है, अच्छी क्वालिटी का बॉल पेन, ये पाँच रुपए का पेन है। मैं बहुत ज्यादा लिखता हूँ, कंप्यूटर का उपयोग करता हूँ, लेकिन उसके बावजूद बहुत ज्यादा लिखता हूँ। लेकिन यदि एक बॉल पेन खराब हो जाता है, मैंने ये देखा है कि ये सस्ते वाले पेन हैं, आप दस का पैकेट खरीदें, दो तो खराब निकलते हैं, आठ ही अच्छे निकलते हैं। ये जानी हुई बात है। तो जब एक खराब हो जाता है तो आप उसके लिए आध घंटा वेस्ट करते हैं क्या उसको चालू करने के लिए? मैं तो नहीं करता। खराब हो गया है तुरंत उसको कचरे की टोकरी में डाल देता, अगला पेन निकाल लेता हूँ। मैं यूजुअली दस बीस पेन एक साथ खरीदता हूँ। वैवाहिक जीवन ऐसा नहीं है। वैवाहिक जीवन में भी दस में से दस लोगों ने शादी की तो इस बात की संभावना है कि उसमें से दो पत्नियाँ बहुत ही बुरी निकलें। बल्कि अब तो इक्कीसवीं शताब्दी में तो स्थिति और भी खराब हो गई है। यदि दस लोगों ने शादी की तो संभावना इस बात की है कि उसमें पाँच की पत्नियाँ या तो निकम्मी हो या दुष्ट हो या नीच हो या कमीन हो। पतियों के साथ भी यही हिसाब है, लेकिन वो पतियों को अपन बाद में देखेंगे। तो यदि आपकी पत्नी आपको शादी के बाद पता चलता है कि वो दुष्ट है, नीच है, मूर्ख है या मानसिक रूप से विकलांग है, तो उसके बाद आप एक बॉल पेन के सामान उसको फेंक तो नहीं सकते। इसलिए जो युवा लड़के आज प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि इस तरह के बाहरी कारणों के आधार पर यदि तुम शादी करोगे तो अंग्रेजी में एक कहावत है जिसका अनुवाद यह है, चट मंगनी पट ब्याह जीवन भर पश्चाताप।
विवाह एक ऐसी संस्था नहीं है जहाँ आप अपने पार्टनर को एक बेकार बॉल पेन के समान फेंक कर दूसरा पार्टनर ला सकें। इसको विशेष नोट करें। विवाह एक ऐसी संस्था है जहाँ आपको बहुत अधिक सोच समझकर ढूंढ ढांड कर करना होगा। आप कहेंगे कि ओके शास्त्री अंकल, आ, ये तो समझ गए, तो सोचने समझने ढूँढने ढांडने के लिए क्या करना होगा? दो काम करने होंगे। पहली बात, भावना में बहकर किसी उल्टी सीधी लड़की से लड़की को चुनने के बदले प्रभु के वचन के आधार पर निर्णय लेना है, जिसमें पहला, प्रभु के वचन की पहली आज्ञा है, अविश्वासियों के साथ असमान जुए में मत जुतो। और इसलिए विश्वासी लड़कों को इस बात का विशेष ख्याल रखना चाहिए कि एक अविश्वासी लड़की कितनी भी पढ़ी हो, कितनी भी धनी हो, राज कुटुंब की हो, यदि विवाह के लिए प्रस्ताव आता है तो आपको तुरंत न कर देना चाहिए। आप कहेंगे कि शास्त्री अंकल, इस तरह के प्रपोजल कम ही आते हैं और इसको छोड़ना बहुत बेवकूफी होगी और आ, शादी कर लेते हैं, पैसा भी आ जाएगा, पढ़ी लिखी लड़की भी आ जाएगी और बाद में वो प्रभु को ग्रहण कर लेगी। ये जो बाद में प्रभु को ग्रहण कर लेगी वाली बात है, ये मैंने पचासों विवाहों में देखा है। प्रभु को ग्रहण करना ये एक मिथ्या है, बहुत बड़ी मिथ्या है। शादी के बाद वो प्रभु को ग्रहण कर लेगी। इस तरह से जितने विश्वासियों ने शादी की है, इनमें किसी को भी मैंने खुश नहीं देखा। पहला कारण, आपने परमेश्वर के व्यवस्था का लंघन किया। नंबर दो, लोग इतने जल्दी प्रभु के पास नहीं आते हैं। भाई, प्रभु को ग्रहण करना चाय पीने के समान या लस्सी पीने के समान एक आसान बात थोड़ी है। यदि चाय पीने या लस्सी पीने के समान आसान बात होती तो आज हमारे चारों तरफ समाज में सभी लोग प्रभु यीशु के अनुयायी होते। चंबल में ही जरा देख लीजिए, कितने सालों से वहाँ प्रभु यीशु का शुभ संदेश सुनाया जा रहा है। सत्तर साल हो, सत्तर नहीं बहत्तर साल हो गए चंबल में प्रभु का शुभ संदेश। बावन साल से प्रभु का शुभ संदेश सुनाया जा रहा है, बासठ साल से। इन बासठ सालों में सारे चंबल में सभी ने प्रभु को ग्रहण कर लिया है क्या? शास्त्री जी महाराज, तुम्हारे गाँव में तो सभी लोग विश्वासी हो गए हैं ना? तुम प्रभु का संदेश सुना रहे हो, सभी ने प्रभु को ग्रहण किया? नहीं। मनुष्य का मन परमेश्वर के विरुद्ध है, परमेश्वर के वचन के विरुद्ध है। तो एक तो वो कहते हैं ना, चोरी और सीना जोरी, उसी तरह से एक तो आप प्रभु के वचन का उल्लंघन कर रहे हैं कि अविश्वासी के साथ असमान जुए में नहीं जुटना, और उसके बाद आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि वो व्यक्ति आपसे शादी करने के बाद प्रभु को ग्रहण कर लेगा। नहीं, शादी से पहले ग्रहण कर लिया तो कर लिया, शादी के बाद तो वो लड़की कतई प्रभु को ग्रहण नहीं करेगी। शायद कुछ लड़के कहेंगे कि अंकल मेरे साथ एक लड़की पढ़ती है और देखने में गजब है, सब लड़के उसके पीछे जो है फिरते रहते हैं, लेकिन वो मुझसे शादी करना चाहती है। तो जब मैं पूछता हूँ तो कर लो ना। अंकल एक ही समस्या है, वो गैर मसीही है। मैंने कहा कि बेटा, अविश्वासियों के साथ असमान जुए में जुतना प्रभु का वचन मना करता है। तो अक्सर लड़के मुझसे कहते हैं, अंकल उसने कहा है कि एक बार शादी हो जाए मैं जरूर प्रभु को ग्रहण कर लूँगी। तो मैं अक्सर उन लड़कों से पूछता, अच्छा प्रभु को ग्रहण करने के लिए तैयार है? तो दुगने जोश से वो कहे, हाँ अंकल बिल्कुल प्रभु को ग्रहण करने के लिए तैयार है। तो मैं पूछता हूँ कि यदि प्रभु को ग्रहण करने के लिए तैयार है उद्धारकर्ता के रूप में और इतना अधिक प्रभु के, प्रभु में दिलचस्पी ले रही है, तो अभी क्यों नहीं ग्रहण कर रही? यदि वो अभी ग्रहण, वो इतनी दिलचस्पी ले रही है और अभी ग्रहण करने के लिए तैयार नहीं है, तो दाल में कुछ काला है। मान के चलिए कि जिस व्यक्ति, जो व्यक्ति एक अच्छे नौकरी की तलाश में है, उसको एक दिन अचानक एक अपॉइंटमेंट लेटर मिलता है। उसने जो सोचा था उससे भी ऊँचे लेवल की नौकरी का अपॉइंटमेंट मिल गया है। उससे कहा गया है कि जाके ज्वाइन कर ले, और वो यदि कहे कि हाँ मैं कर लूँगा, आज कर लूँगा, कल कर लूँगा।
इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि कहीं तो उसमें कोई तो भी कमी या घटी है जिसके कारण वो ज्वाइन करने से अनाकानी कर रहा है। शायद उसने जो एप्लीकेशन दिया था उसमें गलत जानकारी दी थी जिसके आधार पर उसका अपॉइंटमेंट मिल गया और अब वो अनाकानी कर रहा है। यदि वो लड़की, तुम कहते हो कि वो लड़की तुमसे स्नेह करती है और सिर्फ तुमसे स्नेह करती है, लेकिन वो प्रभु को ग्रहण करने के लिए तैयार नहीं है और ये कहती है कि शादी के बाद करेगी, तो दाल में कुछ काला है, इस बात को समझ लेना। और मैं यकीन दिलाना, पहली बात, इस तरह का जो लव अफेयर है वो अपने आप में अच्छी बात नहीं है। दूसरी बात, इस तरह के जो विवाह होते हैं, बेमेल विवाह, उसमें हो सकता है तुमको हजार बार वो यकीन दिलाए कि शादी के बाद प्रभु को ग्रहण कर लोगे, कर लेगी, वो नहीं करेगी। क्यों? अभी इसलिए प्रॉमिस कर रही है कि जैसे तैसे शादी हो जाए। एक बार शादी हो जाएगी तो तुम्हारे तो हाथ बंद गए, हाथ भी बंद गए, पैर भी बंद गए, मुंह भी बंद गया, सब बंद गया। अब वो काहे को प्रभु को ग्रहण करेगी? तो इसलिए ये जो संदेश सुन रहे हैं उनमें कोई जवान इस तरह से यदि किसी चीज का मोह कर रहा है, मैं उसको बताना चाहता हूं, बेटे बहुत बुरे मर जाओगे, बहुत बुरे मर जाओगे। मैं इस तरह के पचासों केस देख चुका हूं जहां बड़ी उम्र से के साथ शादी की और शादी करने के बाद उस गैर मसीही लड़की ने आकर पति की नाक में नकेल डाल दिया। अब मरता क्या ना करे, जिंदगी भर उस गैर मसीही पत्नी जो है उसकी चाकरी करता रहे। प्रभु का वचन बहुत स्पष्टतया जब बताता है कि स्त्रियों में भली स्त्रियां होती है जिसका मतलब बुरी होती है, बुद्धिमती होती है जिसका मतलब बुद्धिहीन होती है। तो जब प्रभु का वचन इतनी स्पष्टतया से ये बातें बोलता है, तब हम क्यों जाकर गलत चुनाव करते हैं? मैं सभी का ध्यान आकर्षण उत्पत्ति की तरफ ले जाना चाहता हूं। उत्पत्ति की पुस्तक में प्रभु ने अदन की वाटिका में जीवन का वृक्ष लगाया था। बहुत सारे फलों के वृक्ष थे, लेकिन उन अदन की वाटिका के बीचों बीच दो विशिष्ट वृक्ष थे, एक तो जीवन का वृक्ष और एक मृत्यु का वृक्ष। भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष है, लेकिन मैं उसको मृत्यु का वृक्ष इसलिए कह रहा हूं कि उसका फल खाओगे तो उसका परिणाम मृत्यु है, तो इसलिए उसको मृत्यु का वृक्ष कहना ही ठीक है।
बगिया के बीच में जीवन का भी था, मृत्यु का वृक्ष था। उन्होंने जीवन के वृक्ष को चुना क्या? नहीं। चुना तो मृत्यु के वृक्ष को। इसी तरह से, और एक बार चुना तो याद रखें, जीवन में आप कोई भी चुनाव करें तो उसका परिणाम ज़रूर होगा। ऐसा हो नहीं सकता कि चुनाव का परिणाम ना हो। आप जो चॉइस करेंगे उसका परिणाम आपको भुगतना पड़ेगा। कई बार आपके परिवार को भी भुगतना पड़ेगा। मेरे प्रिय बच्चों, तुम लोग यदि जीवन में, वैवाहिक जीवन में निर्णय, गलत निर्णय करो तो तुम्हारे जीवन को तो नरक बना ही देगा, तुम्हारे माँ बाप भाई बहन के जीवन को भी नरक बना देगा। और मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि इस तरह के पचासों केस मैं तुमको बता सकता हूँ, जहाँ पर उन्होंने सोचा कि वो प्रभु को ग्रहण कर लेगी, ऐसा नहीं हुआ, जीवन नरक हो गया। ओके? तो विवाह में भली पत्नी को या बुद्धिमती पत्नी को चुनने के बारे में माँ बाप की जो ज़िम्मेदारी है, और चूँकि हम स्त्रियों के बारे में बात कर रहे हैं इसलिए लड़कों की जो ज़िम्मेदारी है वो बात मैंने आपको बता दी। अब वापस आते हैं, जो महिलाएँ इस संदेश को सुन रही हैं, जो बच्चियाँ इस संदेश को सुन रही हैं, वे शायद पूछेंगे कि शास्त्री अंकल, हम अपने आप को कैसे जाँच कर देखें कि प्रभु के वचन के अनुसार मैं एक बुद्धिमती स्त्री हूँ या भली स्त्री हूँ। ये एक अच्छा, ये एक अच्छा प्रश्न है। इसका उत्तर प्रभु के वचन में ही है। ताज्जुब की बात यह है कि प्रभु का वचन हर चीज स्पष्टतया बोलता है और हम आँख मीच के पढ़ते हैं, इस कारण हमको नहीं दिखता। प्रभु के वचन को खोलिए, बहनों से मैं कह रहा हूँ, प्रभु के वचन को खोलिए। उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक स्त्रियों के बारे में जो कहा है उसको पढ़ें। आप पूछेंगे प्रकाशित वाक्य में? जी हाँ, प्रकाशित वाक्य में भी स्त्रियों के बारे में कहा गया है। आपके पास डायरी तो होगी, मुझे पूरी उम्मीद है कि पिछले कई सालों से जो मैं बार बार चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ कि हर विश्वासी के पास प्रभु के वचन से जो प्रकाश मिलता है उसको नोट करने के लिए एक डायरी होनी चाहिए। उत्पत्ति से लेकर स्त्रियों के बारे में आप जो कुछ पढ़ते हैं उसको नोट करते चले जाइए।
अध्ययन कीजिए, उसमें एक भली स्त्री के बारे में क्या कहा गया इसको देखिए। एक उदाहरण एस्तर की पुस्तक, उसमें एस्तर से उसके कजिन ने, मोर्देकाई ने कहा कि तुम जाके राजा से अनुरोध करो। परेशानी क्या थी? अनुरोध क्यों करो? क्योंकि लाखों यहूदियों के जीवन की बात है। यदि राजा अपनी आज्ञा को पलटते नहीं हैं तो लाखों यहूदी मारे जाएँगे, इसलिए तुम जाके राजा से अनुरोध करो। पारसी राजाओं के साथ एक परेशानी क्या थी कि इवन महारानी भी बिना निमंत्रण के राजा के पास नहीं जा सकती थी। राजा जब जो भीतरी कोर्ट है उसमें जब बैठते थे तब बिना आज्ञा के या अनुमति के कोई प्रवेश नहीं कर सकता था। इवन महारानी या पटरानी प्रवेश नहीं कर सकती थी। बिना अनुमति के यदि कोई प्रवेश करता था तो उसको मार डाला जाता था तुरंत। इवन पटरानी हो, महारानी हो, उसको भी मार डाला जाएगा। मोर्देकाई ने कहा कि देखो, सब तुम्हारे ऊपर है, याद रखना, तुमने ये काम नहीं किया तो परमेश्वर अपनी जनता को बचा लेंगे, लेकिन तुम्हारा हाल बुरा होगा। एस्तर का क्या निर्णय था? लाखों लोगों को बचाने के लिए मैं जो कर सकती हूं करूँगी, उस प्रक्रिया में मेरी जान गई तो जाने दो, लेकिन मैं लोगों को बचाऊँगी। ये एक पाठ है या नहीं है? एक, एक उत्तम महिला के जीवन के बारे में ये एक पाठ है या नहीं है? एस्तर की कहानी जो है उससे, या एस्तर की जो चरित्र कथा है उसमें हम कई बातें देखते हैं। इस तरह से यदि आप मुझसे पूछें, बहनें पूछें, बच्चियाँ पूछें, शास्त्री अंकल एक बुद्धिमती स्त्री बनने के लिए, एक भली पत्नी बनने के लिए मैं क्या कर सकती हूँ, तो मेरा पहला सुझाव है डायरी लेकर उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक पढ़ती जाइए, पढ़ती जाइए। उसमें जहां जहां स्त्रियों का वर्णन आता है नोट करती जाइए। उसमें भली स्त्री की क्या-क्या विशेषता बताई गई है।
दुष्ट स्त्री की या मूर्ख स्त्री के बारे में क्या-क्या बताया गया, नोट करते चले जाएँ। इतनी अधिक जानकारी आपकी डायरी में, इतनी अधिक जानकारी जो है वो इकट्ठी हो जाएगी कि आपको ताज्जुब होगा। वास्तव में हमारे व्यावहारिक जीवन के बारे में प्रभु का वचन बहुत अधिक जानकारी देता है, लेकिन हम नहीं जानते। क्यों? इसलिए कि हम में से ज्यादातर लोग आँख मीच के बाइबल पढ़ते हैं और इसलिए बाइबल में जो लिखा है वो हमको दिखता नहीं है। अभी भी लोग मुझसे पूछते हैं, मैं काफी सारे कैंप्स में, कॉन्फ्रेंसेस में क्लासेस लिया करता हूँ और आजकल हाई एजुकेशन के कारण बच्चों में फ्रीडम बहुत आ गया है। अक्सर लड़के लड़की मुझसे आके पूछते हैं कि मैं एक व्यक्ति से प्रेम करता हूँ, सवाल यह है कि वो अनबिलीवर है, मैं क्या करूँ? मुझे ताज्जुब होता है, सर पीटने की इच्छा होती है कि भैया जब बाइबल में साफ-साफ लिखा है कि अविश्वासियों के साथ असमान जुए में मत जुतो, तो तुम काहे को मुझसे पूछ रहे हो? जानते हैं वो मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? जब किसी घर की चाबी दिख नहीं रही होती है तो लोग क्या करते हैं? अन्य चाबियाँ लगा के देखते हैं कि किसी न किसी चाबी से खुल जाए तो अपना काम बन जाए। उसी तरह से जब प्रभु का वचन साफ-साफ कहता है कि अविश्वासियों के साथ असमान जुए में ना जुतो, तो लोग आकर प्रचारक से इसलिए पूछते हैं कि कहीं तो कोई तो भी ऐसा प्रचारक होगा जो प्रभु के वचन का समर्थन करने के बदले हमारे साथ सांत्वना दिखाएगा और कहेगा कि बेटा वो बाद में प्रभु को ग्रहण कर लेगी, तू जाके शादी कर ले, बस हो गया काम। मतलब ताले की असली चाबी के बदले अन्य चाबी लगा के ताला खोल लिया, उसके बाद जो है चाबी को मारो गोली, ताले को मारो गोली, हमारा काम हो गया, घर खुल गया। लोग अक्सर प्रभु के वचन में जो बातें स्पष्टतया बताई गई हैं उसके विरुद्ध आकर प्रचारकों से इसलिए पूछते हैं जिससे कि उनको प्रभु के वचन का लंघन करने का एक मौका मिल जाए। मैं इसलिए डायरेक्टली उनको ना तो यस बोलता हूं ना बोल ना बोलता हूं। ये प्रभु यीशु का आ, प्रभु यीशु ने ही ये टेक्निक दिखाया था। लोगों ने आके पूछा कि प्रभु कैसर को कर देना उचित है या नहीं है?
तो प्रभु ने कहा कि अच्छा मुझे फंसाने की कोशिश कर रहे हो, चलो आ, कर देने का ये टैक्स का सिक्का दिखाओ। सिक्का दिखाया। प्रभु ने उस सिक्के को देखा और पूछा कि इस पे किसकी मूर्ति है? उन्होंने कहा कैसर, कैसर का चित्र बना हुआ है। ये सिक्के अभी भी उपलब्ध हैं, मैं आपको बता दूं, कैसर का के चित्र वाले सिक्के अभी भी उपलब्ध हैं। आज मुझे समय नहीं मिला, वरना मैं आपको दिखाई देता। उन्होंने कहा कैसर की मुद्रा है। तो प्रभु ने कहा जो कैसर का है वो कैसर को दो और जो प्रभु का है वो प्रभु को दो। मतलब उन्हीं के द्वारा उत्तर प्रभु ने दिलवा दिया। तो अक्सर जब मुझसे आके पूछते हैं अंकल आ, मैं एक लड़की से प्रेम करता हूं लेकिन वो एक अविश्वासी है, बहुत अच्छा स्वभाव है अंकल, परिवार को बहुत अच्छा संभाल के रखेगी, मैं क्या करूं? तो अक्सर मैं उनसे कहता हूं कि प्रभु के वचन से फलाना पद जो है जरा पढ़ के तो बताओ बेटा। तो वहां लिखा हुआ है कि अविश्वासियों के समान असमान जुए में ना जुतो। तो जब पढ़ देते हैं मेरे सामने कि अविश्वासियों के साथ असमान जुए में ना जुतो, मैं उनसे पूछता हूं यहाँ क्या लिखा है, जुतना है या नहीं जुतना है? तो वो जवाब देते हैं अंकल यहाँ तो ये लिखा है कि नहीं जुतना है। तो मैं फिर पूछता हूँ जब प्रभु के वचन में लिखा है कि नहीं जुतना है तो फिर मुझसे पूछने की जरूरत है क्या? और जब इस तरह से मैं बोलता हूं कि मुझसे पूछने की जरूरत है क्या, तब उनकी झक्की खुलती है और कहते हैं कि नहीं अंकल प्रभु के वचन में लिखा है तो आपसे पूछने की जरूरत नहीं है। एक प्रश्न और मैं पूछ लेता हूं, जब इस तरह से प्रभु के वचन में कहा है तो मैं उसके विरोध में तुमको या उसके विरुद्ध तुमको सुझाव दूं या नहीं दूं? तो फिर वो कह देते हैं कि नहीं अंकल प्रभु के वचन के विरुद्ध सुझाव देने की जरूरत नहीं है। यह था प्रभु का तरीका। ये तरीका आजकल बहुत ज्यादा यूज करना पड़ रहा है क्योंकि हम लोग वैवाहिक जीवन के बारे में सही मापदंड भूल गए हैं। मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं, विवाह एक डिस्पोजेबल बॉल पेन नहीं है। पचास रुपए में दस खरीद लिए, उसमें दो खराब निकलेंगे आपको मालूम है, और इसलिए दो को कचरे की टोकरी में फेंकने के लिए आप तैयार हैं। नहीं, वैवाहिक जीवन ऐसा नहीं है। वैवाहिक जीवन एक ऐसी संस्था है जो यूज एंड थ्रो, उपयोग करो, काम ना आए तो फेंक दो, अगला जो है उसका उपयोग, ऐसा ऐसी संस्था नहीं है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखें। इसलिए पुरुष इस बात का ख्याल रखें कि अपने बेटे के विवाह के लिए, और युवा इस बात का ख्याल रखें कि अपने विवाह के लिए एक पार्टनर को चुनने के लिए प्रभु के वचन का आधार, प्रभु के वचन के आधार पर करें। बहनें इस बात का ख्याल रखें कि एक बुद्धिमती स्त्री क्या होती है, एक भली स्त्री क्या होती है। जब प्रभु का वचन ये स्पष्टतया बताता है तो वे अपने जीवन को उस सांचे में ढालें और अपने बच्चियों का जीवन भी उसी सांचे में ढालें। यदि आप चाहते हैं कि आपका परिवार संपुष्ट रहे तो उसके लिए सिर्फ एक रास्ता है, प्रभु के वचन के आधार पर जीवन बिताएँ। इन बातों को अच्छी तरह से समझकर इन बातों का पालन करने के लिए प्रभु आप सबकी मदद करें। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
Thank you so much sir for the wonderful message आपने प्रेजेंटेशन किया। तो हम अभी तक बंद कर, बंद कर, बंद कर। हम लोग अभी तक बहुत ध्यानपूर्वक बुद्धिमती स्त्री के बारे में सीख रहे थे और अनेक विषय को सार टच किया। परिवार, शादी, एक चुनने का चॉइस, जीवन में चॉइस एक ही बार होता है। अगर वो चॉइस अगर गलत चॉइस हो जाएगा तो जीवन भर रोने का भी चॉइस होता है। सो प्रिय युवा भाई बहन लोग, आज हम लोगों को बुद्धिमती स्त्री के बारे में सर बहुत विस्तार रीति से हम सबको बताया। हम लोग किस रीति से वचन को वचन जैसा अगर हम नहीं लेंगे, बाद में, बाद में हम लोग को भुगतना पड़ेगा। और हमने बहुत सारे परिवार के बारे में सुना है भी है, और सर ने बहुत अच्छी रीति से एक एक बात को उदाहरण के साथ समझा रहे थे। सर, मैं तहे दिल से आपको धन्यवाद देता हूं कि आने वाला पीढ़ी खास कर से हमारा, हमारा जो पीछे का जो पीढ़ी का, आगे का जो पीढ़ी, उन लोगों का जीवन के द्वारा एक बहुत बड़ा नमूना हमको सीखने का प्रभु मदद किया। और खास कर से जॉनसन सर का जीवन का एक एक जो गवाही प्रभु हमको सीखने के लिए मदद किया। मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। Thank you so much sir.
बहुत बहुत धन्यवाद सर। <clears throat> सुंदर अध्ययन के लिए और हमारे गुरु रंजीत सर ने जिस प्रकार से सहार किया है और गुरु जी ने भी इस बात को कह के समापन किया, हम इन बातों को स्मरण रखें, प्रभु के वचन को पढ़ें, बहनें पढ़ें, भाई पढ़ें और हम लोग इस प्रकार की चूक से बच सकते। आइए हम लोग प्रार्थना के साथ में हम आज की सभा को समाप्त करेंगे। एक बार फिर से भाई विसेक्सन हैं, शांता आंटी हैं और भाई विजय के परिवार जो दुख में हैं, इन परिवार और जॉय पॉलुस अंकल वो भी अस्वस्थ हैं। सभी को हम लोग अपनी प्रार्थनाओं में हमेशा याद रखें। मैं आग्रह करना चाहता हूँ, हमारे बीच में भाई रोशन पासवान दिल्ली से हैं, वे हमें इस आखिरी प्रार्थना में अगुवाई। भाई रोशन पासवान।
जय विश्व आइए हम लोग प्रार्थना करें। धन्यवाद देते प्रभु जी, आप महान हैं, करुणा में दयावंत हैं, दया का धनी है प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद जी आज की संध्याकालीन प्रभु जी, जो वचन हमने सुना प्रभु जी, प्रभु जी आपका हर एक वचन प्रभु जी, जो नीति वचन हम सीख रहे हैं प्रभु जी, नीति वचन प्रभु जी हमारे संसारिक जीवन में जो हम सीख रहे हैं प्रभु जी, हमारे दैनिक जीवन में किस प्रकार हमें चलना है प्रभु जी, किस प्रकार हमें जीवन व्यतीत करना है प्रभु जी, नीति वचन में बताता है प्रभु जी। धन्यवाद प्रभु जी आज के वचन के लिए प्रभु जी, प्रभु जी आपने आपके दास को, अंकल को आपने इस्तेमाल किया प्रभु जी, कि आपने पवित्र आत्मा की अगुवाई में होकर उन्होंने वचन सिखाया प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं। अंकल को कुछ आश्वास दें प्रभु जी, और आगे प्रभु जी अंकल के द्वारा प्रभु जी आप महिमा सेविका के बता इस्तेमाल प्रभु जी, और आगे भी प्रभु जी हमें अवसर मिले प्रभु जी, और भी ज्यादा प्रभु जी हमें वचन सिखाने पे आपसे प्रार्थना करते हैं। अंकल को, आंटी को प्रभु जी, पिताजी को प्रभु जी हम आप खाते सौंपते प्रभु जी, तो अपना संभाला प्रभु जी, परिवार को संभाला प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद प्रभु जी। फिर अंकल परिवार को सभी सदस्य को प्रभु जी हम आप खाते सौंपते प्रभु जी, प्रभु जी परिवार सदस्य को प्रभु जी आप आशीष करें प्रभु जी। धन्यवाद प्रभु जी कि आज के दिन के लिए प्रभु जी ये अवसर दिया प्रभु जी कि हम सब प्रभु जी यहाँ पे आज की संध्याकालीन प्रभु जी वचन हमने सुन सके प्रभु जी, और ये अवसर हमें आपकी ओर से मिला, सौभाग्य आपकी ओर से मिला प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद जी। से वो जितना वचन सीखते प्रभु जी उतना जीवन प्रभु जी जो वचन सुनते प्रभु जी, वचन सुनकर प्रभु जी एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकालने ना हो प्रभु जी, बल्कि वचन के अनुसार जीवन को बिताने वाले हो प्रभु जी, वचन को अपने जीवन में लागू करने वाले हो प्रभु जी। प्रभु जी ताकि प्रभु जी हम आत्मिक जीवन में हम सब आगे बढ़ने पाए प्रभु जी। धन्यवाद प्रभु जी बीडीटीआई के लिए प्रभु जी, भाई रंजन ब्रदर के लिए प्रभु जी, भाई को आपने जो बोझ दिया प्रभु जी, मन दिया प्रभु जी कि भाई जो मेहनत कर रहे हैं प्रभु जी, इसका फल आप उन्हें देंगे प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद। भाई को प्रभु जी आपने जो बोझ दिया बीडीटीआई द्वारा जो और जो प्रभुदास लोग सबको आपने बोझ दिया प्रभु जी, इसके लिए हम आपको धन्यवाद जी। भाई के परिवार को भी आप बताए आशीष दे प्रभु जी, जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह जो भी बच्चों बच्चों बनना प्रभु जी, उसमें भी आप सहायता मत करें प्रभु जी। प्रभु जी सिस्टर भी प्रभु जी हम आप खाते सौंपते प्रभु जी। भाई के परिवार को सबको आशीष करें प्रभु जी। धन्यवाद भाई रंजीत भाई जगवीर के लिए प्रभु जी, भाई को भी आप लीडिंग के लिए अवसर देते हैं प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद। भाई को भी सेवकों को भी आगे आप और बढ़ाए प्रभु जी। जितने प्रभुदास सेवक लोग हैं प्रभु जी, सबको आशीष करें प्रभु जी, परिवार को आशीष करें प्रभु जी। और आज जो भाई बहन लोग किसी कारण से आज जुड़ नहीं पाए प्रभु जी, उन्हें भी आशीष करें प्रभु जी। प्रभु जी तो जी फिर से इस अवसर के लिए, इस समय के लिए आपको हम धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। प्रभु जी आप महान है, आप करुणा में है, आप दयावंत हैं, दया धनी है प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं प्रभु जी। प्रभु जी आप हर पल संभालते हैं, हर पल आप हमारी अगुवाई मदद करते हैं प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद जी। हमारे साथ जितने भी भाई लोग जुड़े, बहनें जुड़े प्रभु जी, सबको परिवार को सबको आशीष करें प्रभु जी। प्रभु जी जो जो लोग बीमार है प्रभु जी, जो पूर्व संग में सुना प्रभु जी, जो उनके सुस्ता है प्रभु जी, आप उन्हें पूर्ण चुके चंगाई प्रभु जी। और बाकी जो भाई जो दुख में प्रभु जी, जो उनके परिवार में दुखी जो प्रभु जी, जो भी दुख की समस्या है प्रभु जी, जो भाई दुखी है प्रभु जी, उनको भी आप उनके जीवन से दुख दूर करें, हमसे प्रार्थना करते हैं। बाकी जो लोग अलग जगह पे जो बीमार स्वस्थ है प्रभु जी, हर एक को प्रभु जी आप पूर्ण चुके चंगाई दे प्रभु जी। अब तो अपना संभाल अगुवाई किया प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद। फिर प्रभु जी हमारे से जुड़े हर एक भाई बहनों के लिए, मुझे अंकल को प्रभु जी, ब्रदर को प्रभु जी, सबको प्रभु जी, जितने भी भाई बहनों सबको प्रभु जी हम आपको धन्यवाद। वो जब तो अपना संभाल अगुवाई किया प्रभु जी, आगे हम सबकी अगुवाई में तो प्रार्थना मिलती है वो जी। अगर अभी मेरी जो मीटिंग खत्म जो हो गई प्रभु जी, इसके लिए प्रभु जी माफ प्रभु जी। अभी जो अगर रात में जो सो जाएंगे प्रभु जी, अगर आपकी इच्छा है प्रभु जी, कल की वोट देकर हम सभी को अपनी महिमा दिखलाएं। आपकी तमाम आशीषों के लिए, उपकार के लिए, करुणा के लिए धन्यवाद जी। सारा आदर स्तुति और संसार महिमा प्रभु जी हम आपको देते हैं जी। थोड़ी सी बात परमेश्वर आपके प्रेम प्रभु यीशु मसीह नाम से मानते हैं, आमीन।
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 बहुत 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 धन्यवाद है जॉनसन सर, आपने
जय मसीह की।
आमीन। सबको जय मसीह की।
Thank you so much.
बहुत अच्छी शुक्रिया, thank you so much, परमेश्वर आशीष करे।
सबको जय मसीह की। Thank you so much sir, सुंदर वचन के लिए बहुत अच्छा लगा। Thank you.
सभी भाइयों को जय मसीह की, विशेष गुरु जी को बहुत बहुत शुक्रिया।
जय मसीह।
बहुत ही सुंदर वचन, समय का पता नहीं चला कब निकल गया और ऐसा लग रहा था कि और भी सुनते जाएं। <laughs> प्रभु आपको बहुत आशीष करे सर।